नमस्ते, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. ASP.NET का इंट्रोडक्शन है वो हम पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे ASP और ASP.NET के अंदर क्या सिमिलरिटीज़ है और क्या डिफरेंस है। स्टूडेंट्स, Similarities तो ये है ASP और ASP.NET में कि दोनों ही माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित की गई है। ASP 98 में विकसित की गई और ASP.NET 2002 में विकसित की गई। दोनों ही हैं वो वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए काम में ली जाती है। इनमें कुछ differences भी है। ASP.NET है वो इसी ASP के अंदर कुछ नई चीज़ें शामिल करके इसमें सुधार करके बनाई गई है। तो इनमें दोनों में हम डिफरेंस देखते हैं। पहला डिफरेंस तो ये है कि ASP है वो इंटरप्रिटेड VB script और जे स्क्रिप्ट यूज करता है और ASP.NET है वो यूज़ करता है कोई भी dot net language including VB dot net, C sharp, J sharp, और वो भी कंपाइल्ड। अब हम इसको समझने के लिए पहले ये देखते हैं कि इंटरप्रिटेड क्या होता है और कंपाइल्ड क्या होता है। इंटरप्रीट, इंटरप्रीट करने का क्या होता है, इंटरप्रीट में लाइन बाय लाइन चेक किया जाता है कोड को। तो इसमें होता क्या है, लाइन बाय लाइन में एक तो ये स्लो होता है, इसकी परफॉर्मेंस है वो स्लो होती है। कंपाइल्ड में क्या होता है कि सारा का सारा जो कोड है वो एक साथ चेक कर लिया जाता है, तो ये फास्ट होता है। दूसरा ASP.NET में फ़ायदा ये हो गया कि इसमें कोई सी भी V B dot net, dot net supported language है उसको हम यूज कर सकते हैं, जबकि ASP में VB script और जे स्क्रिप्ट था। दूसरा अंतर है कि ASP के अंदर कोई ऐसा तरीका नहीं था जिससे सेंसिटिव कोड है उसको हाइड किया जा सकते, उसको हाइड नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज नहीं थी। अब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज नहीं थी तो इसमें क्या होता था कि हम डेटा को हाइड नहीं कर सकते थे, जबकि ASP.NET क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, इसलिए क्या करती है, प्रोग्रामर को अलाउ करती है कि वो डायनेमिक लिंक लाइब्रेरीज है वो क्रिएट कर सकता है और उनके अंदर क्या कर सकता है, सेंसिटिव डेटा है उनको स्टोर कर सकता है। तो इस तरह से वो डेटा हाइडिंग कर सकता है।
ASP के अंदर कोड क्या इंटरप्रीट किया जा रहा था, इसलिए स्लो परफॉर्मेंस थी। और ASP.NET के अंदर कंपाइल किया जा रहा है किसमें, DLL में, इसलिए इंप्रूव करता है परफॉर्मेंस को। ASP मैक्सिमम चार बिल्ट इन क्लासेज है वो होती थी उसमें, जैसे कि रिक्वेस्ट, रेस्पॉन्स, सेशन और application. Only four inbuilt classes होती थी। जबकि ASP.NET है वो डॉट नेट फ्रेमवर्क यूज करता है जिसमें लगभग 2000 बिल्ट इन क्लासेज होती है। तो कितना बड़ा डिफरेंस हो गया। ASP के अंदर कोई भी सर्वर बेस्ड कंपोनेंट्स नहीं होते हैं और ASP.NET ऑफर करता है सेवरल सर्वर बेस्ड कंपोनेंट, जैसे बटन है, टेक्स्ट बॉक्स है। ASP है वो पेज लेवल ट्रांजैक्शन सपोर्ट नहीं करता, जबकि ASP.NET page level transaction support करता है। ASP के अंदर क्या होता है, बिजनेस और प्रेजेंटेशन लॉजिक है दोनों इंटरमिक्स हो जाते थे, क्योंकि ASP मोस्टली किसमें लिखते थे, VB स्क्रिप्ट और HTML में। तो VB स्क्रिप्ट और HTML दोनों इंटरमिक्स होती थी, इसलिए HTML में हम क्या करते हैं, प्रेजेंटेशन का काम, VB स्क्रिप्ट में बिजनेस लॉजिक, ये दोनों मिक्स हो जाते थे। लेकिन ASP.NET है वो अलाउ करता है सेपरेशन ऑफ बिजनेस और प्रेजेंटेशन लॉजिक, क्योंकि इसका कोड है वो डायरेक्टली है वो S dot S P X page के अंदर इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं होती। ASP एप्लीकेशंस हैं वो कंपोनेंट्स यूज करने और डिप्लॉय करने में, उनको रिप्लेस करने में, अपडेट करने में दिक्कत होती थी। To replace we had to manually shut down the server और replace it and restart it. तो ASP के अंदर जो भी एप्लीकेशंस वेबसाइट्स बनी होती थी उनको जब हमें अपडेट करना होता था तो उसके अंदर सर्वर को हमें बंद करना पड़ता था और फिर उसका अपडेशन का काम होता। लेकिन ASP.NET है वो डायरेक्टली उस कंपोनेंट का रेफरेंस होल्ड नहीं रखता है, इसलिए यहाँ पर हमें जब अपडेट करना होता है तो सर्वर को बंद करने की ज़रूरत नहीं होती है। ASP है वो सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट बेस्ड टेक्नोलॉजी है उन पर ही चलता था, उसी सर्वर पर चलता था, IIS पर। नॉन माइक्रोसॉफ्ट पर ASP नहीं चलता था, जबकि ASP.NET है वो नॉन माइक्रोसॉफ्ट बेस्ड टेक्नोलॉजी है उन पर भी चलता है। ASP है वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड नहीं है और ASP.NET है वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है।
अब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड नहीं है, इसलिए उसमें क्या इनहेरिटेंस का भी कंसेप्ट नहीं है ASP में। और ASP.NET के जो वेब फॉर्म्स है वो इनहेरिट करता है क्लासेज को। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा ASP और ASP.NET के अंदर अंतर। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Okay, thank you.